किसे अपने ओफिस में छोटा, स्मार्ट और मजबूत प्रिंटर नहीं चाहिए होता, तो अब आपकी खोज हुई खताम हाई, मेरा नाम है राहुल और मैं आज आज आपके सामने इंट्रिड्यूस कर रहा हूँ नया पैंटम P2500W, वाइफाइ कनेक्टिविटी के साथ, मोनोक्रोम लेजर प्रिंटर ये प्रिंटर आपका काम बहुत आसान बनाता है, एक बहुती स्लीक, कॉम्पाक्ट और छोटा बहारी डिजाइन फिट के साथ बनाया गया है, जो आपके डेली प्रिंटिंग के लिए कमाल का है सही मेटल फ्रेम से बना, ये पैंटम P2500W लंबे समय तक इस्तमाल कर सकते हैं ये छोटा प्रिंटर, 22 A4 पेज़ ब्लाक और वाइट प्रिंट्स प्रती मिनिट प्रिंट करता है और 23 पेज़ लेटर पेपर प्रती मिनिट भी प्रिंट कर सकता है पैंटम आप या फिर एंड्रोइड के लिए मोप्रिया और आई ओएस के लिए एर प्रिंट आप की मदद से आप किसी भी मुबाइल या टाबलेट से इस प्रिंटर से प्रिंट ले सकते हैं वाइफाई कनेक्टिमिटी के साथ आप इस प्रिंटर को कई सारे कंप्यूटर के साथ शेर भी कर सकते हैं अपने फोन को वाइफाई से कनेक करके पैंटम आप से डिरेक्ली प्रिंट कर सकते हैं और Google Cloud के जरीए अपना प्रिंट वर्क प्रिंटर तक अपने ओफिस से मीलो दूर रहकर भी भेज सकते हैं। इसका आसान सा इंस्टॉलेशन प्रोसेस यूजर्स के लिए वर्दान है। आपको बस इतना ही करना है। या तो आप इंस्टॉलेशन सीदी डाले या फिर पैंटम.com से ड्राइवर डाउनलोड करें। आपको किसी IT एक्सपर्ट की जरूरत नहीं है क्योंकि सबसे तेज और आसान वन स्टेप इंस्टॉलेशन ड्राइवर बस कुछी क्लिक्स के साथ प्रिंटर को कनेक्ट और इंस्टॉल करने में मदद करता है। फिर बस अपना इंस्टॉलेशन ऑप्षन चुने और प्रिंटर को कनेक्ट करें। सहीं इंस्टॉलेशन बटन अपने आपलाल हो जाएगा। सुनिश्चित करें कि प्रिंटर के लिए एक वेंटिलेशन स्पेस बनाया जाए ताकि प्रिंटर का सर्विस टाइम जादा हो सके अब कार्टरिज बदलना कोई सर्दब नहीं क्योंकि पैंटम P2500W आपको देता है कई सारे ओप्षिन्ज और आप चुन सकते हैं अपने 1% कार्टरिज पैंटम P2500W आता है स्टैंडर्ड स्टार्टर कार्टरिज PC210KEV के साथ जो 700 पेजस तक प्रिंट कर सकता है अब अपने प्रिंटिंग एक्स्पीरिंस को और भी अप्ग्रेड कर सकते हैं PC211KEV फुल-on कार्टरिज और PC211 के साथ जो 1600 पेजस तक प्रिंट कर सकता है और इसे रीफिल करना भी बेहदासान है अब एक साल के लिए पूरे भारत वर्ष में on-site service के साथ बेफिक्र होकर प्रिंटिंग का मज़ा लीजिए उमीद है आपको ये प्रिंटर इस्तिमाल करके बहुत अच्छा लगेगा हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद